Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं novel जिसका नाम है Oliver twist, जो कि Charles Dickens के द्वारा लिखा गया है। एंड इस novel में जो मेन करेक्टर है उसका नाम है ओलिवर। तो जो ओलिवर का जब जन्म होता है तब उसकी मदर की डेथ हो जाती है, यानी कि ओलिवर की जो मदर है वो ओलिवर को जैसे ही जन्म देती है उनकी डेथ हो जाती है। एंड जिस ओल्ड लेडी के द्वारा ओलिवर का बर्थ करवाया जाता है वो जो ओल्ड लेडी होती है वो ओलिवर को एक अनाथालय में छोड़ आती है। तो जो ओल्ड लेडी होती है उसे ओलिवर की मदर के पास एक पैकेट मिलता है, जिसे वो अनाथालय का जो मेन हेड होता है मिस्टर बम्बल, उन्हीं की वाइफ मिसेस बम्बल को वो पैकेट दे देती है। अब जो ओलिवर है वो अनाथालय में रहता है, तो आठ सालों तक ओलिवर वहीं पर रहता है। इसके बाद जो मिस्टर बम्बल है वो ओलिवर को एक वर्क हाउस में भेज देते हैं। तो वहाँ पर और भी बच्चे होते हैं जो कि उस वर्क हाउस में काम करते थे, और वो जितने भी बच्चे होते हैं वो सभी अनाथ होते हैं। यानी कि आठ सालों तक तो उन्हें बेबी फार्म में रखा जाता था, then उन्हें बाद में वर्क हाउस में भेज दिया जाता था। तो वहाँ पर क्या होता है कि वर्क हाउस में बच्चों से बहुत ज़्यादा काम करवाया जाता है, लेकिन क्या उन्हें खाने के लिए बहुत कम दिया जाता है, यानी कि वर्क हाउस में बच्चों के साथ अच्छा बिहेव नहीं किया जाता था। तो जो ओलिवर है वो दूसरे बच्चों के साथ बात करता है तो उससे पता चलता है कि यहाँ पर जितने भी बच्चे हैं वो सभी मेरी तरह दुखी हैं, क्योंकि इन सबसे काम तो बहुत ज़्यादा करवाया जाता है लेकिन खाने के लिए बहुत कम दिया जाता है। इसी कारण जो ओलिवर है वो कहता है कि क्यों ना हम सभी मिलकर जाएँ और हम कंप्लेन करें कि हमें खाने के लिए तो बहुत कम दिया जाता है, या फिर जो खाना बांटते हैं हमें उनसे और ज़्यादा खाना मांगना चाहिए। लेकिन क्या है कि जो भी बच्चा जो खाना बांटता है उससे अगर हम ज़्यादा खाना मांगेंगे तो वो हमें क्या है पनिशमेंट देगा, यानी कि वो खाना देने के बजाय क्या है पनिशमेंट देगा। इसलिए जितने भी वहाँ पर बच्चे होते हैं वो सभी कहते हैं कि हम में से कौन खाना मांगेगा, यानी कि जो भी खाना मांगेगा उसे तो पनिशमेंट मिलेगी। तो जो ओलिवर है वो कहता है कि मैं खाना मांगूंगा। तो एक दिन क्या होता है कि सब जब वो खाना बांट रहा होता है तो सभी बच्चा जितने भी बच्चे होते हैं वो सभी एक एक बार खाना ले लेते हैं। तो जो ओलिवर है वो सेकंड टाइम फिर से खाना मांगता है। तो जो खाना बांटने वाला होता है उसे गुस्सा आ जाता है कि जो ओलिवर है उसने वापस खाना मांगा है। और जो ओलिवर है, एक तो होता है खाना जिस यानी कि हमारी जो टोन कैसी है खाना मांगने के लिए, अगर जो ओलिवर है वो बैगिंग के रूप में मांगता तो बात अलग थी, लेकिन यहाँ पर जो ओलिवर है वो पूरे साहस पूरे जोश के साथ खाना मांगता है, बैगिंग के रूप में नहीं मांगता है। जिसके कारण क्या होता है कि जो खाना बांटने वाला होता है वो ओलिवर को मिस्टर बम्बल के पास ले जाता है और वो कहता है कि इस ओलिवर ने मेरे से यानी कि रूड बिहेव किया, मेरे से जो बात है वो बहुत ज़्यादा रूडली की। इसी कारण क्या है कि जो मिस्टर बम्बल है वो ओलिवर को मिस्टर एंड मिसेस सोबरी के पास छोड़ आते हैं। मिस्टर एंड मिसेस जो सोबरवरी है वो क्या है कि कफिन बनाने का काम करते हैं। तो ये कहा जाता है मिस्टर बम्बल के द्वारा कि आप ओलिवर को भी अपने साथ रखो और इससे भी आप जो भी काम करवाना चाहते हो, जितना भी काम करवाना चाहते हो आप करवा सकते हो। तो अब क्या होता है कि जो ओलिवर की लाइफ है वो बचपन से ही बहुत ज़्यादा दुख भरी थी, यानी कि उसके साथ हमेशा से ही बैड बिहेव किया जा रहा था। तो यहाँ पर भी क्या है कि जो ओलिवर है वो पूरा दिन कफिन बनाने का काम करता था, देन रात को वहीं पर वो कफिन में ही सो जाता था। तो यहाँ पर भी ओलिवर है जो वो दुख भरी लाइफ ही जी रहा था। तो वहीं पर एक लड़का होता है जिसका नाम होता है नो। तो ये जो नो होता है वो ओलिवर से बहुत ज़्यादा चिढ़ता है, उसे हमेशा परेशान करता रहता है। एक दिन जो नो है वो ओलिवर को यानी कि बुरा भला बोलता है, इसके साथ ही वो उसकी मदर के बारे में भी बोल देता है, जिसके कारण जो ओलिवर है उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है एंड इनके बीच में लड़ाई हो जाती है। तो जब ओलिवर और जो नो लड़ रहे होते हैं तभी मिस्टर एंड मिसिस सोबरी वहाँ पर आते हैं और इनकी लड़ाई को छुड़वाते हैं। तो जो ओलिवर है उसे वहाँ का माहौल भी अच्छा नहीं लगता है, जिसके कारण क्या होता है कि ओलिवर एक दिन वहाँ से भाग जाता है और वो लंदन में आ जाता है। जब ओलिवर लंदन में आता है तो ओलिवर के पास ना तो रहने के लिए कोई शेल्टर होता है और ना ही उसे खाने के लिए उसके पास कुछ होता है। इस उसी दौरान क्या होता है कि ओलिवर की यानी कि एक मुलाकात होती है एक लड़की के साथ जिसका नाम होता है आर्टफुल डॉजर। तो जो आर्टफुल डॉजर है वो उसे पूछता है कि तुम कहाँ रहते हो, तुम क्या करते हो। तो जो ओलिवर है वो बताता है कि मैं अभी यहाँ पर लंदन में आया हूँ, मेरे पास ना तो रहने के लिए कुछ जगह है और ना ही खाने के लिए कुछ है। तो जो आर्टफुल डॉजर होता है वो ओलिवर को कहता है कि चलो ठीक है, तुम ऐसा करो, तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें एक ऐसे आदमी के साथ, एक ऐसे पर्सन के साथ मिलवाऊंगा जो तुम्हें रहने के लिए शेल्टर देगा और खाने के लिए फूड देगा। तो जब ओलिवर ये बात सुनता है तो वो कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ, क्योंकि ओलिवर को रहने के लिए भी जगह चाहिए थी और खाने के लिए भी फूड चाहिए था। तभी क्या होता है कि जो आर्टफुल डॉजर होता है वो ओलिवर को फैगिन के पास ले जाता है। फैगिन है जो वो चोरों का सरदार होता है, यानी कि ये अपने अंडर में बहुत सारे लड़के रखता है, उन्हें क्या है पॉकेट मारने का काम सिखाता है, यानी कि चोरी करने का काम सिखाता है। तो इसी के दौरान जो फैगिन है वो ये सोचता है कि क्यों ना मैं ओलिवर को भी अपनी गैंग में शामिल कर लूँ और ये भी चोरी कर कर लाएगा सामान और मैं इसे क्या है बदले में रहने के लिए जगह दे दूंगा और खाने के लिए फूड दे दूंगा। तो जो फैगिन है वो ओलिवर को कहता है कि ठीक है, तुम मेरे साथ यहाँ पर रह सकते हो। तो जो ओलिवर है उससे पता चल जाता है कि जो फैगिन है वो चोरों का सरदार है और वो सभी को क्या है पॉकेट मारने का काम सिखाता है। तो जो फैगिन है वो एक दिन क्या करता है कि ओलिवर को चार्ल्स बीट्स और आर्टफुल डोजर इन दोनों के साथ भेज देता है चोरी करने के लिए। तो ये जो दोनों हैं चार्ल्स बीट्स और आर्टफुल डोजर, इसके साथ जो ओलिवर है वो चोरी करने के लिए जाते हैं और ये किस पर्सन की चोरी करते हैं, मिसिस सॉरी मिस्टर ब्रानलो की। अब क्या होता है कि जब ये चोरी करने के लिए वहाँ पर जाते हैं तो वहाँ पर जो मिस्टर ब्रानलो होते हैं उन्हें पता चल जाता है कि जो उनकी पॉकेट है यानी कि उसमें से चोरी हुई है, पॉकेट को मारा गया है।
तब क्या होता है कि जो आर्टफुल डोजर और जो बीट्स होते हैं वो तो वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन जो ओलिवर है वो वहीं पर रह जाता है। तो ये दोनों तो भाग जाते हैं, लेकिन जो ओलिवर है वो यानी कि घबरा जाता है, उसे समझ नहीं आता है कि मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि जो मिस्टर ब्राउनलो है उन्हें पता चल जाता है कि उनकी चोरी हुई है। तो क्या है कि वो शोर मचाने लग जाते हैं, जिसके कारण जो ओलिवर है वो बहुत ज़्यादा घबरा जाता है। तो वहाँ पर जितने भी लोग होते हैं उन्हें ये लगता है कि ओलिवर ने चोरी की है, जिसके कारण वहाँ पर पुलिस आती है और जो पुलिस है वो ओलिवर को अपने साथ ले जाती है और उसे अरेस्ट कर लेती है। तो वहीं पर क्या होता है कि जो मिस्टर ब्राउनलो होते हैं उन्हें ये बात पता चलती है एक बुक बेचने वाले व्यक्ति से कि जो ओलिवर है उसने चोरी नहीं की है, बल्कि किसी दूसरे लड़के ने चोरी की थी। जिसके कारण क्या होता है कि जो मिस्टर ब्राउनलो है वो पुलिस स्टेशन जाते हैं और ओलिवर को वहाँ से छुड़ाकर लाते हैं। इसके साथ ही वो सोचते हैं कि क्यों ना मैं ओलिवर का भरण पोषण करूँगा, मैं इसकी टेक केयर करूँगा। तो जो मिस्टर ब्राउनलो है वो ओलिवर को अपने साथ अपने घर पर ले आते हैं। मिस्टर ब्राउनलो के घर पर एक लेडी काम करती है जिसका नाम होता है मिसिस बैडविन। तो जो मिसिस बैडविन है वो ओलिवर को घर पर संभालती थी। एक दिन क्या होता है कि जो मिस्टर ब्राउनलो है वो ओलिवर को फाइव पाउंड का नोट देते हैं एंड उसे कहते हैं कि तुम इस बुक शॉप पर जाओ और ये रुपीज़ और कुछ बुक्स होती हैं वापस देनी होती है उस बुक शॉप पर, तो वो तुम देने चले जाओ। तभी क्या होता है कि जो फैगिन होता है वो चाहता था कि ओलिवर को वापस अपने पास बुलाना चाहता था। इसी कारण क्या है कि वो नैन्सी को भेजता है कि कहीं पर भी तुम्हें अगर ओलिवर दिखता है तो तुम्हें उसे वापस मेरे पास लेकर आना है। तो जो नैन्सी है वो ओलिवर को एक बुक शॉप पर देखती है और क्या है कि जो नैन्सी है वो उसे अपने साथ ले आती है कि चल तू मेरे साथ चल, फैगिन तुझे बुला रहा है। जिसके कारण क्या होता है कि जो ओलिवर होता है उसे नैन्सी अपने साथ फैगिन के वहाँ पर ले जाती है। तो जो ओलिवर है उसे वो लाइफ पसंद नहीं आती है, यानी कि ये चोरों के साथ रहना उसे पसंद नहीं आता है। लेकिन क्या है कि जो फैगिन है वो उसे ज़बरदस्ती अपने साथ रखवाने लग जाता है। तो जो ओलिवर है उसने अच्छे कपड़े पहने हुए थे एंड उसके पास एक फाइव पाउंड का नोट होता है। तो जो फैगिन है वो क्या है कि उससे फाइव पाउंड का नोट भी ले लेता है और उसके जो अच्छे कपड़े होते हैं वो लेकर उसे पुराने से कपड़े दे देता है। तो फिर से फैगिन है जो वो कहता है कि तुझे हमारे साथ ही रहना पड़ेगा, तुझे चोरी करनी पड़ेगी। और कुछ दिनों के बाद क्या होता है कि जो फैगिन है वो ओलिवर को वापस चोरी के लिए भेजता है एक घर पर। किसके साथ भेजेगा वो? साइक और टोबी के साथ। अब जो ओलिवर है वो एक घर पर जाता है साइक और टोबी के साथ। तो क्या है कि उस घर में जो मेन गेट होता है वो बंद होता है और वहाँ पर क्या है एक विंडो लगी हुई होती है और वो जो विंडो है वो बहुत ज़्यादा छोटी होती है। इसी कारण क्या है कि जो भी वहाँ पर जो साइक और टोबी होते हैं वो ओलिवर को कहते हैं कि तू तो छोटा है, तेरी हाइट छोटी है, तू ऐसा कर, तू इस विंडो से निकल और उस घर में एंट्री ले और वहाँ से क्या है मेन डोर खोल, जिससे हम क्या है मेन डोर के थ्रू घर पर एंटर करेंगे और चोरी करेंगे। तो जो ओलिवर है वो नहीं चाहता था कि चोरी हो, तो इसी कारण क्या है कि लेकिन ये उसके साथ ज़बरदस्ती करने लग जाते हैं, उसे विंडो के थ्रू घर पर भेज देते हैं।
जिसके कारण क्या होता है कि वहाँ पर ओलिवर के द्वारा क्या है कि कुछ यानी कि सामान गिरा दिया जाता है, जिसके कारण घर के जो लोग होते हैं, मेंबर्स होते हैं, वो जाग जाते हैं, उन्हें पता लगता है कि उनके घर पर चोर घुस आए हैं। इसी कारण क्या होता है कि ये जो चोरी करने के लिए जाते हैं तो इनका जो प्लान होता है वो फेल्ड हो जाता है, जिसमें क्या होता है कि जो साइक और जो टोबी होते हैं वो तो भाग जाते हैं, लेकिन जो ओलिवर होता है उसे उस घर में एक सर्वेंट के थ्रू क्या है लेफ्ट आर्म पर गोली लग जाती है, जिसके कारण जो ओलिवर है वो जख्मी हो जाता है और उसे पकड़ लिया जाता है। तो वहाँ के जो मेन मेंबर्स होते हैं वो होते हैं Rose, Mrs Medley and doctor Losberne. तो जो डॉक्टर लॉसबर्न होते हैं वो ओलिवर का इलाज करते हैं और ओलिवर से सारी बात पूछते हैं। Then जो ओलिवर है वो उन्हें अपने बारे में सब कुछ बता देता है, जिसके कारण क्या होता है कि जो मिस्टर लॉसबर्न होते हैं वो उसकी हेल्प करते हैं किसको ढूंढने के लिए, जहाँ पर ओलिवर पहले रह रहा था, मतलब कि मिस्टर ब्राउनलो को ढूंढने के लिए जो डॉक्टर लॉसबर्न है वो उसकी हेल्प करते हैं। अब क्या होता है कि जब वो यानी कि लॉसबर्न के साथ ओलिवर वहाँ पर वापस जाता है तो वहाँ पर जो मिस्टर ब्राउनलो है वो वहाँ से चले जाते हैं। तो जो मिस्टर ब्राउनलो है वो वेस्ट इंडिया इंडीज़ चले जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि ओलिवर है जो वो दुखी हो जाता है कि जिन्होंने यानी कि उसको पाल यानी कि थोड़े टाइम के लिए रखा, जो उन्हें समझते थे वो उन्हें छोड़कर चले गए हैं, अब ओलिवर किसके पास रहेगा। लेकिन वो इस बात के लिए खुश होता है कि उसे वो चोरों की जो दुनिया थी वहाँ से वो निकल गया। लेकिन क्या होता है कि थोड़े टाइम बाद जो मिस्टर ब्राउनलो है वो वापस आ जाते हैं लंदन में। तो जो ओलिवर है जैसे ही उन्हें देखता है तो ओलिवर उनसे मिलने के लिए जाता है। अब क्या होता है कि जो मिस्टर ब्राउनलो है उसके पास ओलिवर जब जाता है तो उसके बाद सारी घटना के बारे में बताया जाता है कि इस इस तरीके से चोरी हुई थी और मुझे यानी कि इन्होंने हेल्प की थी डॉक्टर लॉसबर्न ने। इसके बाद क्या होता है कि जो मिस्टर ब्राउनलो है उनकी मुलाकात मोंक के साथ होती है। जो मोंक है वो ओलिवर का हाफ ब्रदर होता है, यानी कि ओलिवर के जो फादर की फर्स्ट वाइफ है जो उनका बेटा होता है मोंक। ओलिवर की जो मदर है उनकी मैरिज एडवर्ड के साथ होनी थी, यानी कि ओलिवर के फादर के साथ होनी थी, लेकिन शादी होने से पहले क्या है कि एडवर्ड की डेथ हो जाती है। इसके बाद जो ओलिवर की मदर होती है उनकी भी डेथ हो जाती है जैसे वो ओलिवर को जन्म देती है। तो जो मोंक है वो नहीं चाहता था कि जो ओलिवर है वो अच्छे तरीके से रहे, वो चाहता था कि ओलिवर वापस उसी क्रिमिनल की जो दुनिया है वहाँ पर रहे। इसी कारण क्या है कि जो मोंक होता है वो जितने भी ओलिवर के जो भी पेरेंटल निशानी होती हैं कि वो किसका बेटा है, यानी कि वो उसका जो भी पास्ट होता है उसे मिटाने की कोशिश करता है। इसीलिए क्या है कि जो मोंक है वो ओलिवर का जो अनाथालय है वहाँ पर जाता है और वहाँ के जो मालिक हैं जो हेड है उनसे मिलता है और जो भी ओलिवर की निशानी होती हैं वो सभी क्या है प्राप्त करके उसे ख़त्म करने लगता है। लेकिन जो मोंक है वो इस काम में फेल हो जाता है और वो यानी कि ऐसा नहीं कर पाता है। जिसके बाद लास्ट में क्या होता है कि जो मिस्टर ब्रानलो है वो ओलिवर को अडोप्ट कर लेते हैं एंड देन क्या होता है कि ओलिवर को अपने साथ रख लेते हैं एंड इस तरीके से जो स्टोरी है वो ख़त्म हो जाती है। जो फैगिन है और उसके जितने भी चोर यानी कि साथी थे उन सभी को पुलिस के द्वारा अरेस्ट कर लिया जाता है। जो नैन्सी है उसकी लास्ट में डेथ हो जाती है। सो होपफुली आपको ये जो स्टोरी है वो समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूज़न है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.